हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल modest maths में। दोस्तों आज मैं आप लोग को har parimaykaran वाले प्रश्नों को कराने वाला हूं और आज हम लोग देखेंगे बिल्कुल बेसिक लेवल से कि har parimaykaran कैसे किया जाता है और क्यों किया जाता है। ठीक है, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है आपके प्रश्नों को बनाने के लिए, जब प्रश्न में ये चीज़ हम लोगों को मिल जाता है तो। और एक बात, अगर आप नए व्यूअर हैं तो इस चैनल को बिल्कुल अभी सब्सक्राइब नहीं कीजिएगा, वीडियो को पूरा देख लीजिए और आपको लगता है कि आप har parimaykaran वाले सभी क्वेश्चनों को बना सकते हैं तो ही इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लगातार नए नए वीडियो को देखने के लिए और लगातार मैथ्स को सीखने के लिए। देखिए क्वेश्चन हम लोग के पास पहला है एक बटा रूट पाँच। सबसे पहले इसमें समझिए हर क्या है और हर का परिमेयकरण क्या है। तो ऊपर के नंबर को हम लोग अंश कहते हैं और नीचे के जो नंबर है उसे हर कहा जाता है। ठीक है, तो अगर रूट, ये देख रहे हैं रूट लगा हुआ है ना पाँच में, अगर ये हर में लग जाए तो उसका परिमेयकरण करके उसको ऊपर ले जाया जाता है। मतलब नीचे वाले नंबर से रूट को हटाने के लिए हम लोग हर का परिमेयकरण करते हैं। सिंपल भाषा में अगर समझा जाए तो ये हम लोग कर सकते हैं। ठीक है, तो अब देखिए क्वेश्चन था हम लोग के पास ऐसा कि वन बाई रूट फाइव। ठीक है, तो इसमें कुछ तो है नहीं अभी, क्योंकि सिर्फ रूट नीचे लगा है, तो आपको क्या करना है, इसका परिमेयकरण कर देना है, इसको रूट को हटा देना है। तो ऊपर में भी रूट फाइव और गुने बटा में नीचे भी रूट फाइव लगा दीजिए, इंटू कर दीजिए। तो इंटू करेंगे, देखिए रूट फाइव को एक से करेंगे तो ये तो रूट फाइव रहेगा, ठीक है, ये रूट फाइव ही रहेगा। नीचे में जब रूट फाइव का रूट फाइव से इंटू करेंगे तो क्या होगा, रूट हट जाएगा और पाँच बच जाएगा। बस ये आपका हो जाएगा इसका har parimaykaran, हर का परिमेयकरण हो गया। मतलब ऑप्शन नंबर बी देखा जाए तो इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अभी देखते जाइए, ये टाइप वन है और अगर आप समझ रहे हैं तो देखिए ये क्वेश्चन आपके प्रैक्टिस के लिए है, आप इसका प्रैक्टिस करें और आंसर अगर लिख नहीं सकते हैं तो सिर्फ ऑप्शन को लिख दीजिए आप, कौन सा ऑप्शन आपका सही है। टाइप टू का देखिए किस प्रकार से है। टाइप वन में क्या था, अंश में हम लोग का सिर्फ एक था तो कोई दिक्कत नहीं था। अब अंश में देखिए कोई नंबर मिल गया हम लोग को, थ्री मिल गया, तो क्या करना है, फॉर्मेट उसी टाइप से बैठाना है, three by root seven, three by root seven. परिमेयकरण के लिए देख लीजिए नीचे में क्या है, रूट सेवन है, तो ऊपर भी रूट सेवन से गुना कर देना है और नीचे भी रूट सेवन से। अब क्या है, थ्री को रूट सेवन से जब गुना करेंगे ना आप, तो ये इस प्रकार से लिखा जाएगा तीन रूट सात। फिर से रूट सात का रूट सात से गुना होगा तो रूट हट जाएगा और सात बच जाएगा। इसके बाद ये कुछ इसमें नहीं हो सकता है, तो यही आपका आंसर हो जाएगा, मतलब इसका परिमेयकरण हो गया। तो कौन सा ऑप्शन मिल रहा है, ए नंबर का ऑप्शन देखिए आपका मैच कर रहा है, तीन रूट सात बट्टा रूट सात, सॉरी सात। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए जो है आपका मैच कर रहा है। बढ़ते हैं आगे हम लोग, देखिए ये क्वेश्चन है आपके लिए, आपके प्रैक्टिस के लिए। इस क्वेश्चन को बनाएं और जो भी आंसर आता है उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। अब देखिए टाइप थ्री हम लोग के लिए आ गया है। टाइप थ्री कुछ अलग का है, अलग प्रकार का है। इसमें क्या हम लोग को मिला है, ध्यान से देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन है ये।
जितना टाइप बढ़ रहा है हम लोग के लिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते जा रहा है। तो दो रूट तीन नीचे में क्या है, तीन रूट दो। तो कैसे करना है हम लोग को, हर को देखना है ना, नीचे में क्या है तीन रूट दो, इसी से गुना कर देना है, ऊपर में भी और नीचे में भी, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब इसको इंटू करते हैं, जब इंटू करते हैं ना तो इंटू देखिए ऐसे होता है, दो और तीन गुना हो जाएगा, कितना हो जाएगा छः, बीच में गुना ही रहता है। फिर रूट तीन और रूट दो का गुना होगा तो क्या आएगा, रूट रूट गुना होकर के रूट छः बन जाएगा। मतलब ऊपर में लिखेंगे हम लोग कैसा, छः रूट छः, नीचे में क्या आएगा ध्यान दीजिएगा, तीन गुना तीन मतलब कि नौ गुना रूट दो का रूट दो से गुना करेंगे तो रूट हट जाएगा, दो बच जाएगा, मतलब इसका वैल्यू क्या होगा अठारह। तो नीचे में लिखेंगे अठारह। देखिए छः से ये कट सकता है ना तीन बार में, तो क्या फाइनल मिलेगा हम लोग को, रूट सिक्स बटे में तीन। कौन सा ऑप्शन है देखिए इसके लिए, रूट सिक्स बाई थ्री कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर डी में है हम लोगों का, root six by three option number D में है। उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन समझ गए हैं तो ये देखिए आपके लिए प्रैक्टिस क्वेश्चन है, इसका प्रैक्टिस करें और अपने आंसर को कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। देखिए नेक्स्ट आ गया हम लोग का question number four and type number four. अब क्या है ध्यान दीजिएगा, एक बटे में क्या है दो प्लस रूट तीन, इस प्रकार का क्वेश्चन आया हम लोग के पास। तो अब इंपॉर्टेंट चीज़ आपको देखना है कि यहाँ पे नंबर तो है हम लोग के पास, ठीक है, नीचे में अब साइन भी कुछ मिल गया है, प्लस माइनस इस टाइप का कुछ साइन मिला हुआ है ना, तो जो भी साइन नीचे मिलेगा ध्यान रखिएगा, जो भी साइन नीचे में मिलेगा उसका उल्टा कर देना। अगर प्लस मिलेगा तो माइनस कर देना है और माइनस मिलेगा तो प्लस कर देना है, ये याद रखना है आपको। और दोनों से इंटू कर देना है। तो ऊपर में क्या कर देंगे, प्लस था ना, माइनस करके जो नंबर है वो वही रहेगा, टू माइनस रूट थ्री, नीचे में भी टू माइनस रूट थ्री। यहाँ तक उम्मीद करता हूँ कोई दिक्कत नहीं होगा आप लोगों को। अब देखिए ये टू माइनस रूट थ्री जो पूरा है, इस पूरे को इंटू करेंगे एक से, तो एक से किसी से भी इंटू करने का नंबर जो है करने के बाद नंबर में कोई परिवर्तन नहीं होता है, तो ये दो माइनस रूट तीन रहेगा। जबकि नीचे में देखिए अगर देखा जाए तो ये ए प्लस बी और इसको हम लोग ए माइनस बी मान सकते हैं ना, तो किस फॉर्मेट में बैठ जा रहा है, फॉर्मूला हो जाता है ना एक ए स्क्वायर और ये माइनस बी स्क्वायर। क्या मिलेगा वैल्यू हम लोगों को, तो दो माइनस रूट तीन, नीचे में मिलेगा चार, और रूट तीन का स्क्वायर करते हैं तो क्या मिलता है तीन, मतलब चार माइनस तीन करेंगे तो क्या आएगा, एक आएगा। अब बटा में एक लिखिए या ना लिखिए कोई दिक्कत नहीं है। तो टू माइनस रूट थ्री इसका har parimaykaran करने के बाद जो है आंसर वो आएगा। मतलब किस ऑप्शन से मैच कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी, ये ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। बढ़ते हम लोग आगे, देखिए ये क्वेश्चन आपके प्रैक्टिस के लिए आ गया है, आप इसका प्रैक्टिस करें और आंसर को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें।
देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है har parimaykaran के लिए। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, बहुत ही खास होता है। अक्सर एग्जाम में आपको जो क्वेश्चन आता है उसमें इसी टाइप का क्वेश्चन मिलता है। तो root three plus root two, सबसे पहले लिख लेते हैं हम लोग के पास डाटा क्या क्या दिया है। तो root three plus root two बटे में क्या है, root three minus root two. अभी हम लोगों ने क्या सीखा था इससे पहले कि नीचे का नंबर को देखना है, हर का नंबर को, और साइन देखना है। तो साइन तो मिला हुआ है ना, माइनस मिला है तो क्या कर देना, नंबर तो वही रहेगा, बस साइन जो है वो उल्टा हो जाएगा, माइनस है तो प्लस। तो जो करते हैं वो दोनों में करते हैं, रूट थ्री और रूट दो, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए यहाँ तक। अब ध्यान दीजिएगा ये दोनों देखिए सेम है कि नहीं, root three plus root two, root three plus root two. तो इसको हम लोग पूरा कंप्लीट इस प्रकार से लिख सकते हैं, root three plus root two का होल स्क्वायर। और नीचे में क्या देखिए ए माइनस बी अगर इसको मान लें और ए प्लस बी इसको मान लें तो कोई दिक्कत तो नहीं ना है। तो क्या हो जाएगा, A minus B into A plus B का फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला होता है ए स्क्वायर और माइनस बी स्क्वायर, ठीक है, A square minus B square. तोड़ देते हैं तो ऊपर वाले किस फॉर्मूला में टूटेगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। देखिए एक एक स्टेप दोस्तों आप लोगों को लिख के बता दे रहा हूँ, कहीं कोई दिक्कत ना हो आप लोगों को। ये A square plus B square plus क्या होता है formula, two into A into B, और नीचे के लिए क्या मिलेगा हम लोग को, तो रूट थ्री का स्क्वायर थ्री और टू का स्क्वायर मतलब कि रूट टू का स्क्वायर टू। तो नीचे तो एक आएगा, कोई लिखने का जरूरत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए रूट थ्री का स्क्वायर क्या आएगा थ्री, रूट टू का स्क्वायर क्या आएगा टू, तीन और दो जुट जाएगा ना, हो जाएगा कितना पाँच, और प्लस, या देखिए दोस्तों अगर कंफ्यूजन है आपको तो इसका भी स्टेप लिख दे रहा हूँ एक स्टेप और, कि रूट थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा हम लोग के पास थ्री, ये रूट टू का स्क्वायर होगा टू और प्लस मिलेगा टू, ये रूट थ्री और रूट टू इंटू होकर बन जाएगा सिक्स। फाइनली ये और ये जुटेगा क्योंकि ये सेम सिर्फ नंबर है, तो बचेगा क्या five plus two root six. देखिए किस ऑप्शन में है, five plus two root six option number C में है हम लोगों का, five plus two root six option number C में है। तो इस क्वेश्चन का देखा जाए तो सही आंसर ऑप्शन नंबर सिक्स होगा। अगर क्वेश्चन समझ गए हैं तो ये क्वेश्चन उसी टाइप का है, उसी पैटर्न का है, इसको बनाएं और अपने आंसर को कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। दोस्तों आज के वीडियो का ये लास्ट क्वेश्चन था, तो हम लोगों ने पांचों टाइप को, पांचों प्रकार के क्वेश्चनों को देखा है इस वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, सभी समझ में आया होगा क्वेश्चन। अगर आप वीडियो समझ गए हैं दोस्तों, क्वेश्चन समझ गए हैं तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप इस चैनल में पहली बार आए हैं, इस वीडियो पसंद आया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले इसी प्रकार के नए नए वीडियो देखने के लिए और नए नए मैथ्स को लगातार सीखने के लिए। इस वीडियो को देखने के लिए दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत।